अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे बीएससी का मैथमेटिकल मेथड। इसका chapter 2 है हमारे पास, लास्ट exercise है exercise 2.3। इसमें हम पढ़ेंगे permutation. What is permutation? Permutation जो है क्या है, permutation के बारे में आज हम पढ़ेंगे। Permutation, पहले permutation को समझने से पहले हम क्या करते हैं, एक सेट को कंसीडर कर लेते हैं। इमेजिन हमारे पास एक सेट है ए जिसके एलिमेंट्स है 1 2 3 4। अब हम क्या करते हैं, इसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ 1 2 3 4। अब इनको मैं आ, आ, क्या करता हूँ, इनको मैं इमेज देता हूँ इसी सेट में से। मसलन इसको मैं इमेज देता हूँ 2, इसको मैं देता हूँ 3, इसको मैं देता हूँ 1, इसको मैं 4 इमेज दे देता हूँ। यानी हर एक को मैंने डिफरेंट इमेज दी और इसी सेट्स में दी। तो ये एक बाइजेक्टिव जो है हमारे पास रिलेशन बन गए। ये एक बाइजेक्टिव यानी डिफरेंट एलिमेंट का हमारे पास डिफरेंट इमेज है और हर एक का इमेज हमारे पास है। एक तो डिफरेंट एलिमेंट का डिफरेंट इमेज है, डिफरेंट एलिमेंट का डिफरेंट इमेज है। इसके साथ साथ रेंज, अच्छा इसको अगर मैं सिग्मा का नाम दूं, सिग्मा जो है ये ए से ए में एक हमारे पास क्या है, बाइजेक्टिव फंक्शन है। रेंज आप सिग्मा अगर आप देख लें, ये हमारे पास क्या है, ए सेट की इक्वल है, इस इस सेट के इक्वल है। सॉरी ये रेंज है, रेंज जो है हमारे पास आ, हमारे पास ये दूसरे सेट की, दूसरा सेट भी हमारे पास यही है, यही सेट है। तो रेंज ऑफ सिग्मा हमारे पास इसी सेट की इक्वल है और डिफरेंट एलिमेंट का डिफरेंट इमेज है। तो डिफरेंट एलिमेंट का जब डिफरेंट इमेज हो तो उसको हम क्या कहते हैं, वन वन फंक्शन। अगर रेंज ऑफ एफ या रेंज ऑफ सिग्मा अगर हमारे पास सेकेंड सेट की इक्वल हो, वो अगर हमारे पास ए बी सेट हो, चूंकि अब हमारे पास रेंज भी क्या आ रहा है, ए सेट आ रहा है, तो लिहाजा रेंज ऑफ सिग्मा को ए की इक्वल होना चाहिए। तो इसको हम क्या कहते हैं, ऑन टू फंक्शन। ऐसी फंक्शन जिसमें रेंज ऑफ एफ हमारे पास सेकेंड सेट की इक्वल हो, डिफरेंट एलिमेंट का अगर डिफरेंट इमेज हो तो हम इसको क्या कहते हैं, बाइजेक्टिव फंक्शन। ये दोनों जब आपस में मिल जाते हैं तो ये हमारे पास बाइजेक्टिव फंक्शन बन जाएगा। यानी जब डिफरेंट एलिमेंट के डिफरेंट इमेज हो, रेंज ऑफ एफ हमारे पास सेकेंड सेट की इक्वल हो, तो उसको हम क्या कहते हैं, बाइजेक्टिव फंक्शन। तो अब हम ये रिलेशन को अगर हम देख लें, इस फंक्शन को अगर हम देख लें, तो ये हमारे पास एक बाइजेक्टिव फंक्शन है। इसको हम क्या कहते हैं, permutation कहते हैं।
Let S be a non empty set. S जो है ये हमारे पास एक नॉन एम्प्टी सेट है। A permutation on S is a bijective function from bijective function sigma from S to S, यानी S से S में जो बाइजेक्टिव फंक्शन है उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे permutation. एक नॉन एम्प्टी सेट हमारे पास होगा, अगर हम उसी नॉन एम्प्टी सेट में एक बाइजेक्टिव मैपिंग, बाइजेक्टिव फंक्शन बनाएंगे, जैसे यहाँ पे मैंने बनाई है, अब ये हमारे पास एक बाइजेक्टिव फंक्शन है, तो इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम कहेंगे permutation. Permutation जो है हमारे पास असल में एक बाइजेक्टिव फंक्शन है, एक बाइजेक्टिव फंक्शन, असल में ये हमारे पास एक फंक्शन है। अच्छा, आ, अब हम क्या करते हैं, इसको लिख लेते हैं। इसको हम कैसे लिखेंगे? Sigma is equal to one two three four. अब इसके जो इमेज है, वन का इमेज हमारे पास टू आ रहा है और टू का थ्री आ रहा है, थ्री का हमारे पास वन आ रहा है और फोर का फोर इमेज आ रहा है। इसको हमने इस फॉर्म में लिखना है। अच्छा, चूंकि ये एक फंक्शन है, अगर हम सिग्मा को वन पे अप्लाई कर दें, सिग्मा ऑफ वन हमें टू देगा। इसी तरह सिग्मा ऑफ टू जो है वो हमें थ्री देगा। इसी तरह सिग्मा ऑफ थ्री हमें वन देगा। सिग्मा ऑफ फोर जो है ये हमें फोर देगा। तो ये हमारे पास क्या है? ये है हमारे पास permutation, यानी एक bijective mapping from a set S to set S. अच्छा, ये एस को नॉन एम्प्टी सेट होना चाहिए। इसको हम क्या कहते हैं? अ, इसको हम कहते हैं permutation. अच्छा, अभी इसको बेहतर अंदाज में समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, आते हैं exercise की तरफ। Exercise का फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मल्टीप्लाई द फॉलोइंग परमुटेशंस। जो हमें परमुटेशंस तीन दिए हुए हैं, इनको तीन जो पेयर्स हमें दिए हुए हैं, इनको हमने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। अच्छा, कुछ बुक्स में जो है इसको राइट से लेफ़्ट में और कुछ, कुछ में लेफ़्ट से राइट में मल्टीप्लाई किया गया है। अच्छा, इनको मैं नाम देता हूँ, मैं क्या करता हूँ इस बुक के मुताबिक इसको मैं राइट से लेफ़्ट में कर देता हूँ और हमारे पास नेक्स्ट जो है वो टा आ जाएगा। इनको मैं नाम देता हूँ सिग्मा और ये हमारे पास क्या है, टा है। अब इनको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्या करेंगे, सिग्मा इंटू टा, ये हमारे पास आ जाएगा one two three four five और फिर इसका image two three five four one into one two three four five और three one four two five. अब इन दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। पहले हम क्या करेंगे, ये one two three four five लिख लेंगे, one two three four five, one two three four five. अब अगर हम देख लें वन का इमेज टू आ रहा है, यहाँ पे हम देखेंगे टू का इमेज वन, वन का इमेज टू, फिर इसको हम क्या करेंगे, इस permutation में देखेंगे, वो हमारे पास टू यहाँ पर है तो टू का इमेज वन आ रहा है तो इसका इमेज हमने लिखना है, तो ये आ जाएगा वन। फिर उसके बाद टू का इमेज थ्री है। अब हमने क्या करना है, सेकंड सेट में जो हमें दिया हुआ है सेकंड permutation में, वो, वो हमारे पास थ्री इधर है, थ्री का इमेज हमारे पास फोर है तो हमने यहाँ पे फोर लिखना है। फिर थ्री की बारी है, थ्री हमारे पास, थ्री का इमेज फाइव है, इसमें हम देखेंगे फाइव का इमेज फाइव आ रहा है। उसके बाद फोर की बारी आ जाएगी, फोर का इमेज फोर है, यहाँ पे हम देखेंगे फोर का इमेज टू आ रहा है तो हम यहाँ पे टू लिखेंगे। फिर फाइव का इमेज वन है, हम क्या करेंगे यहाँ पर वन में देखेंगे, वन का इमेज थ्री है। अच्छा, अगर हम इसको राइट से लेफ्ट में करना चाहें वो किस तरह होगा, वन का इमेज थ्री है, थ्री का इमेज फाइव है तो हमें यहाँ पे फाइव लिखना पड़ेगा। फिर टू का इमेज वन है, वन का टू है तो हमें यहाँ पे टू लिखना पड़ेगा। इसी तरह बकाया के भी हम सॉल्व करेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट की तरफ आते हैं। इसको मैं नाम देता हूँ अल्फ़ा और इसको मैं नाम देता हूँ बीटा। अब alpha into beta is equal to one two three four five six, अब ये आ जाएगा two three five six four one into one two three four five six, फिर आ रहा है हमारे पास six three two five one four. अब ये हमारे पास आ जाएगा। पहले हमने क्या करना है, वन को सिक्स तक लिखना है, one two three four five six. अब वन का इमेज टू है, अब हमने क्या करना है, इस सेकेंड permutation में हमने टू को देखना है, टू का इमेज थ्री है तो हमने थ्री यहाँ पे लिखना है। फिर टू का इमेज थ्री है, थ्री को हमने यहाँ पे देखना है, थ्री का इमेज हमारे पास टू आ रहा है तो यहाँ पे हम टू लिखेंगे। थ्री का इमेज फाइव है, फाइव को हम ये यहाँ पे देखना है, फाइव का इमेज वन है तो हमने वन लिखना है। फिर फोर का इमेज सिक्स है, सिक्स को हम यहाँ पे देखेंगे, सिक्स का इमेज फोर है तो यहाँ पे हम फोर लिखेंगे। फिर उसके बाद फाइव की बारी आती है, फाइव का इमेज फोर है, इसका यानी जो इमेज आ रहा है वो हमने यहाँ पे इधर देखना है, तो फोर का फाइव है तो इस फोर का हमने इमेज यहाँ पे लिखना है। सिक्स का इमेज वन है, वन का सिक्स है तो हम यहाँ पे सिक्स लिख लेंगे। तो ये इसका रिजल्ट हमारे पास आ जाएगा, अल्फ़ा इंटू बीटा। उसके बाद लास्ट जो इसका पार्ट है उसकी तरफ हम आते हैं, वो हमारे पास है, इसको हम नाम देते हैं एफ वन और ये हमारे पास है F two. F one permutation, F two permutation. मैं इसको डायरेक्ट कर देता हूँ, F one into F two is equal to, पहले हम क्या करते हैं इसके ये एलिमेंट लिख लेते हैं, two three six seven eight nine. अब टू का इमेज एट है, यहाँ पे आपने क्या करना है, एट में देखना है, एट का नाइन है तो हमने नाइन लिखना है। अब थ्री का सिक्स है, अब हमने क्या करना है, इसमें सिक्स का इमेज देखना है, सिक्स का इमेज सेवन है, हमने यहाँ पे लिखना है। सिक्स का सेवन, सेवन का हमने यहाँ पे देखना है थ्री है तो हम थ्री यहाँ पे लिख लेंगे। सेवन का नाइन, नाइन का हमारे पास टू आ रहा है, एट का टू, टू का एट, इसी तरह नाइन का थ्री, थ्री का सिक्स आ जाएगा। यानी एफ वन और एफ टू का जो रिज़ल्ट है वो हमारे पास ये आ जाए। आ, उसके बाद हमारे पास ये थ्योरम है। इस थ्योरम को समझने से पहले हम क्या करते हैं, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। वो हमारे पास है let A is equal to one two three. अब ये हमें एक सेट दिया हुआ है, हम क्या करते हैं इसके permutation हम आ, लगा देते हैं। पहले हम आई लिख लेंगे, identity permutation one two three. Identity permutation वो permutation है जिसका अब वन का इमेज वन होना चाहिए, टू का टू और थ्री का थ्री होना चाहिए। फिर मैं लिख लेता हूँ एफ वन, वो हमारे पास है one two three three one two. फिर मैं लिख लेता हूँ एफ टू, ये हमारे पास है one two three two one three. इसी तरह हमारे पास F three F four F five, तो इसके हमारे पास टोटल जो है वो सिक्स permutation बन जाएंगे। यानी आ, इसका फैक्टोरियल, इसमें कितने एलिमेंट्स है, थ्री है, इसका फैक्टोरियल ये हमारे पास आ जाएगा थ्री इंटू टू, ये हमारे पास सिक्स आ जाएगा। तो इसके हमारे पास टोटल सिक्स permutation बन जाएंगे। अगर हमारे पास इसमें फोर एलिमेंट हो तो फोर का फैक्टोरियल हमने लिखना है, फाइव एलिमेंट हो तो फाइव का फैक्टोरियल। तो ये सेट एस ए, ये हमारे पास कौन सा सेट है, वो सेट है जिसमें इस ए के जितने भी permutation बनते हैं उन पे ये मुश्तमिल होता है, यानी आइडेंटिटी permutation, फिर F one, F two, F three, F four, F five. ये हमारे पास क्या है, यानी सेट ऑफ ऑल permutation, जो कि इस सेट पे जितने भी permutation बनते हैं वो हमारे पास इस ए एस ए की इक्वल आ जाएंगे। अब ये जो है ये एस ए हमारे पास ग्रुप है under composition of function. Composition के लिहाज से ये क्या है, ग्रुप है। इसमें अगर हम देख लें आइडेंटिटी तो हमारे पास मौजूद है। इसी तरह दो ऐसे दो permutation को जब हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारे पास ये आइडेंटिटी permutation बन जाएगा। ये फिर आप खुद चेक कर लें, सारे permutation बना लें, फिर दो permutation permutation को आप मल्टीप्लाई कर दें तो इसका जो इन्वर्स permutation यानी आइडेंटिटी permutation भी जब दो को आप मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आइडेंटिटी permutation है, तो ये एक दूसरे के इन्वर्स permutation बनेंगे। हर एक का इन्वर्स permutation भी इस इसमें होगा। तो आइडेंटिटी आ गया, इन्वर्स आ गया। इसी तरह दो permutation को आप मल्टीप्लाई कर दें, इनके दरमियान ये कंपोजिशन का ऑपरेशन अप्लाई कर दें, आपके पास इसका जो रिज़ल्ट है वो इसी सेट में से आ जाएगा। एसोसिएटिव लॉ भी यहाँ पे सेटिस्फाइड होगी। ग्रुप के तो है हमारे पास फोर प्रॉपर्टीज़। पहली हमारे पास है क्लोज़र, क्लोज़र प्रॉपर्टी, फिर उसके बाद एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, third one is identity element और fourth one is inverse element. यानी अगर इन चार प्रॉपर्टीज़ को कोई सेट सेटिस्फाइड करता है, मसलन ये एस ए कंपोजिशन के लिहाज से अगर ये चार प्रॉपर्टीज सेटिस्फाइड करेगा तो इसको हम क्या कहेंगे, ग्रुप कहेंगे। अब हम ये यही थ्योरम हमने साबित करना है। इस थ्योरम में ये कहता है कि हमारे पास क्या है, the set S N of all permutation on a set X with N elements. यानी एस ए एस एन क्या है, जैसे हमारे पास ए एक सेट था, अब एस ए जो है इस ए के तमाम permutation पर मुश्तमिल एक सेट होगा। आ, ये हमारे पास क्या है, ग्रुप है under the operation of compositions. Composition के लिहाज से ये क्या है, हमारे पास एक ग्रुप है। अब हम क्या करते हैं, इसको साबित करते हैं। साबित करने की तरफ हम आते हैं। पहले हम क्लोज़र लॉ उठाएंगे।
पहले हम इसको डिफाइन कर देते हैं। ये x टू एक्स है क्योंकि हमें यहाँ x एलिमेंट दिए हुए हैं, और g हमारे पास एक दूसरा फंक्शन है x to x such that f not g x हमारे पास f इंटू, ये हमें पता है, ये हमने अर्ली क्लासेज में यानी कैलकुलस में भी हमने ये पढ़ा है, कंपोजिशन ऑफ फंक्शन को हम इस तरह लिख सकते हैं। अब क्लोजर लॉ की तरफ हम पहले आते हैं। अब एफ जी हमारे पास क्या है, is bijective from x to x, तो एफ नॉट जी भी हमारे पास is also bijective from x to x। अच्छा, ये एफ और जी जो है ये हमारे पास बिलोंग्स टू एस एन है, तो लिहाजा ये भी इस एन एस एन से बिलोंग करेगा, ये भी एस एन के एलिमेंट है, तो इसका कंपोजिशन हमने लिया, वो भी इस एस एन ए में आ गया, एस एन में हमारे पास आ गया। तो इसका मकसद ये है कि ये हमारे पास क्या है, composition is closed under, composition is closed, तो ये कंपोजिशन हमारे पास जो है वो क्लोज्ड आ जाएगा। उसके बाद एसोसिएटिव लॉ की तरफ हम आते हैं, उसमें हम क्या करेंगे, एफ जी एच उठाएंगे जो कि एलिमेंट्स हैं एस एन के। अब F not G not H on X हमारे पास आ जाएगा F G not H at X. अब हम इसको बिल्कुल बाई दिस फार्मूला, अब ये जो है इसको मैं अप्लाई कर देता हूँ, ये आ जाएगा एफ जी इसका जो आ, क्या कहते हैं, ये कंपोजिशन मैंने अप्लाई कर दिया, हमारे पास ये आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इसका ब्रैकेट चेंज कर देते हैं, ये हमारे पास आ जाएगा F not G H of X is equal to F not G not H at X. इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं और इसमें अगर हम ये वापस इसको इस फॉर्म में लाना चाहें तो ले आ सकते हैं। अब अगर आप देख लें, for all x F not G not H is equal to F not G not H के, तो लिहाजा एसोसिएटिव लॉ जो है यहाँ पे सेटिस्फाइड हो रही है। फिर उसके बाद हम आइडेंटिटी एलिमेंट की तरफ आते हैं। आइडेंटिटी एलिमेंट, आइडेंटिटी एलिमेंट अब इस एस एन में हमारे पास आइडेंटिटी permutation भी होगा सच दैट आई एक्स या एक्स आई हमारे पास एक्स की इक्वल होगा। जैसे यहाँ पर है, यहाँ पर भी हमारे पास तो आइडेंटिटी permutation है, आप किसी भी permutation के साथ इसको मल्टीप्लाई कर दें आपके पास रिजल्ट वही आ जाए। अब हम एफ नॉट आई फाइंड कर देते हैं एट एक्स, इसको हम इस फार्मूले से एक्सपेंड कर देते हैं एफ आई एक्स। अब आई एक्स हमारे पास क्या है, एक्स है, तो ये आ जाएगा f of x. For all x अगर हम इस एक्स को हटा दें, एफ नॉट आई हमारे पास एफ की इक्वल आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि इसमें ये आइडेंटिटी एलिमेंट भी एग्जिस्ट कर रहा है जो कि हमारे पास आई की इक्वल है। लास्ट वन जो है इसमें इनवर्स एलिमेंट है, इनवर्स एलिमेंट, बल्कि यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ जगह की कमी की वजह से इनवर्स एलिमेंट। अब हमने क्या करना है, इनवर्स एलिमेंट को यहाँ पे फाइंड करना है। अब इसमें मैंने जैसे यहाँ पे बताया कि एफ वन का भी इनवर्स होगा, एफ टू का भी होगा, एफ थ्री का भी होगा, एफ फोर, हर एक का इनवर्स होगा। तो लिहाजा इसमें इनवर्स permutation भी होगा from x to x such that f, अच्छा एफ ऑफ एक्स अगर हमारे पास वाई हो तो एक्स जो है, एक्स हमारे पास एफ इनवर्स वाई होगा। यहाँ पे मैं लगा देता हूँ f naught f inverse at y is equal to, अब इस पे ये वाला फार्मूला मैं लगाता हूँ, ये आ जाएगा f into f inverse y. F inverse y जो है वो एक्स की इक्वल है, ये आ जाएगा यहाँ पे जस्ट एक्स। अब एफ ऑफ एक्स हमारे पास वाई की इक्वल है, यहाँ पे हम लिख लेते हैं ये यहाँ से फ्रॉम, इसको हम नाम देते हैं ए फ्रॉम ए, और ये इसकी ये वाली फॉर्म जब ये बन गई तो ये from B, from B equation B. हाँ, ये ए से हमने निकाला ये रिजल्ट इसको इस फॉर्म में, फिर ये बी से। अब अगर हम वाई को ख़त्म कर दें for all y, f into naught f inverse हमारे पास किस चीज़ की इक्वल आ रहा है। अच्छा यहाँ पे अगर हम आई लगा दें, मसला नहीं है ना, आई वाई हमारे पास वापस आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी आप वाई के साथ मल्टीप्लाई कर दें आपके पास अगेन वाई आ जाएगा। तो लिहाजा बल्कि इसको मैं एक स्टेप और ले जाता हूँ, आई वाई तो लिहाजा ये हमारे पास आई की इक्वल है। अब अगर हम देख लें इसमें इन्वर्स एलिमेंट भी आ रहा है एफ का, एफ इन्वर्स हमारे पास इसी सेट में से आ रहा है। इसी तरह आइडेंटिटी एलिमेंट भी इसमें आ रहा है, एसोसिएटिव लॉ भी इसमें सेटिस्फाइड हो रही है और क्लोजर लॉ भी इसमें सेटिस्फाइड हो रही है। लिहाजा ये एस एन जो है ये हमारे पास क्या है, ग्रुप है under composition, under the operation of composition. उसके बाद हमारे पास आ, क्या है, symmetric group है। symmetric group अगर ये एस एन हमारे पास एक फाइनाइट सेट हो तो इसकी जो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ symmetric group, अगर हमारे पास ए एक फाइनाइट सेट हो एक दो तीन सो अप टू एन, तो इसका जो permutation वाला जो सेट बनेगा जो कि हमारे पास ग्रुप होगा, इसको हम क्या कहते हैं, symmetric group. ये हमारे पास क्या कहलाता है, symmetric group.